हेलो फ्रेंज अफसर आपने देखा होगा कि जब भी किसी भी परिवार के अंदर ये खबर पहली बार आती है कि उनकी होने वाली बहू या फिर पत्नी मा बनने वाली है और गर्बवती है तो सब लोग एक दूसरे के साथ बैट कर ये डिसकेशन करना शुरू कर देते हैं कि हमें घर की कोई भी परेशानी उस लेडी पर नहीं डालनी है ज गर्बवस्ता के दौरान अगर वो ज्यादा स्ट्रेस लेगी तो ना केवल उसका शरीर कमजोर पड़ेगा बल्कि बच्चे पर भी बुरा प्रभाव पढ़ सकता है इसलिए महल को कूल और लाइट कैसे बनाना है और क्यों कहा चाता है कि गर्बवती महिला के लिए कूल मह को ज्यादा गर्मी का एहसास ना हो आपने अक्सर देखा होगा कि गर्मी की वज़े से कही लोगों की मौत हो जाती है क्योंकि उनका शरीर गर्मी के तापमान को झेल भी नहीं पाता है तो आप खुदी सोच सकते हैं कि यदि गर्बवती महिला के अंदर एक जान पल रही है तो वो औरेड़ी पेट की गर्मी के अंदर होती है अगर बाहर का प्लाइमेट और तापमान भी बहुत ज्यादा गर्म हो जाएगा तो ये मिसक्यारिज का खितरा बढ़ा सकते हैं एक शोच से बात सामने आई है कि जब गर्म होती महिला ज्यादा तर गर्मी का एहसास करती है धूप में ज्यादा काम करती है या पिर गर्मी होने की वज़ज़ से सही तरीकी से महौर को और अपने रूम को एसी चला कर पंखा चला कर या फिर कूलर चला कर ठंडा नहीं कर पाती है तो ऐसा करने से शरील का तापमान बढ़ना शुरू हो जाता है और जैसे जैसे शर स्वस्त रहें आपका बच्चा स्वस्त रहे और डिलिवरी के टाइम पर आप एक स्वस्त बच्चे को जनत दे सके तो क्लाइमिट पर फॉकस करना बहुत ज्यादा जरूरी है जी हां अपने तनाव को दूर रखिए अच्छा आहार का सेवन करिए योगासन करिए परिवार के साथ टाइम स्पेंड करिए डॉक्टर के पास ज्यादा से ज्यादा बार जाकर हमेशा अपना चेक अप सही समय पर कराईए दवाईों का समय समय पर इस्तेमाल कीजिए कोई भी परिशानी हो तो बड़े भुजूर्गों से या फिर अपने डॉक्टर से सलह लीजिए और इस वीडियो को जरूर देखिए और अपने व्यूस को हमारे साथ शेयर करिए मेरी ब्यूटी और हेल्थ से रिलेटिब वीडियो को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए